예, 오늘 이사야 선지자의 예언 가운데 하나님께서 땅을 벌하시리라라는 주제를 가지고 이 세상이 왜 그런 하나님의 심판 아래 놓여져야 되는지 그 이유에 대해서 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
आज परमेश्वर पृथ्वी को दंड देंगे शीर्षक उपदेश के साथ आइए हम यशायाह की भविष्यवाणी का अध्ययन करें और इसका कारण समझे कि क्यों परमेश्वर संसार का न्याय करेंगे। आइए हम यशायाह अध्याय 24 आयत एक देखें।
이사야서 24장 1절의 말씀 함께 살펴보겠습니다.
सुनो, यहोवा पृथ्वी को निर्जन और सुनसान करने पर है, वह उसको उलटकर उसके रहने वालों को तितर बितर करेगा।
여호와께서 땅을 공허하게 하시며 황무하게 하시며 뒤집어 엎으시고 그 거민을 흩으시리니 백성과 제사장이 일반일 것이며 종과 상전이 일반일 것이며 기자와 가모가 일반일 것이며 사는 자와 파는 자가 일반일 것이며 취급하는 자와 채용하는 자가 일반일 것이며 이자를 받는 자와 이자를 내는 자가 일반일 것이라.
और जैसी यजमान की वैसी याजक की, जैसे दास की वैसी स्वामी की, जैसे दासी की वैसी स्वामिनी की, जैसी लेने वाले की वैसी बेचने वाले की, जैसी उधार देने वाले की वैसी उधार लेने वाले की, जैसी ब्याज लेने वाले की वैसी ब्याज देने वाले की, सबों की एक ही दशा होगी।
땅이 온전히 공허하게 되고 온전히 어떻게 된다고요?
पृथ्वी पृथ्वी कैसी हो जाएगी? शून्य और उजाड़ हो जाएगी, क्योंकि यहोवा ही ने यह कहा है।
황무하게 되리라. 여호와께서 이 말씀을 하셨느니라. 황무하게 될 것이다 하는 것은 이 사람의 얘기가 아닙니다.
यह हमने नहीं कहा कि पृथ्वी उजाड़ हो जाएगी, परमेश्वर ने स्वयं यह कहा है।
하나님께서 친히 이 말씀을 하셨습니다.
आयत चार, पृथ्वी विलाप करेगी और मुरझाएगी, जगत कुमलाएगा और मुरझा जाएगा, पृथ्वी के महान लोग भी कुमला जाएँगे।
4절입니다. 땅이 슬퍼하고 쇠잔하며 세계가 쇠약하고 쇠잔하며 세상 백성 중에 높은 자가 쇠약하며 땅이 또한 그 거민 아래서 더럽게 되었으니 이는 그 이유는 그들이 뭘 범했다고 했습니까?
पृथ्वी अपने रहने वालों के कारण अशुद्ध हो गई है। इसका कारण क्या है? उन्होंने किसका उल्लंघन किया है? क्योंकि उन्होंने व्यवस्था का उल्लंघन किया और विधि को पलट डाला और सनातन वाचा को तोड़ दिया है।
율법을 범하며 또 율례를 어기며 영원한 언약을 파했습니다.
आयत छह,
6절의 말씀 보시면 그러므로 저주가 땅을 삼켰고 그 중에 거하는 자들이 정죄함을 당하였고 땅의 거민이 불타서 남은 자가 적으며 새 포도즙이 슬퍼하고 포도나무가 쇠잔하며 마음이 즐겁던 자가 다 탄식하며 솟구치는 기쁨이 그치고 즐거워하는 자의 소리가 마치고 수금하는 기쁨이 그쳤더라 하였습니다.
इस कारण पृथ्वी को शाप ग्रसेगा और उसमें रहने वाले दोषी ठहरेंगे, और इसी कारण पृथ्वी के निवासी भस्म होंगे और थोड़े ही मनुष्य रह जाएँगे। नया दाख मधु जाता रहेगा, दाखलता मुरझा जाएगी और जितने मन में आनंद करते हैं सब लंबी लंबी सांस लेंगे। डफ का सुखदायी शब्द बंद हो जाएगा, प्रसन्न होने वालों का कोलाहल जाता रहेगा, वीणा का सुखदायी शब्द शांत हो जाएगा। आयत 11 में यह कहता है कि सारा हर्ष जाता रहेगा,
11절의 말씀을 보면 기쁨이 소멸된다고 했고 13절의 말씀을 보면 세계 민족 중에 이런 일들이 벌어지게 될 것이다 하고 이렇게 얘기하고 있습니다.
और आयत 13 में लिखा है कि यह पृथ्वी पर देश देश के लोगों में होगा।
지금 우리 이사야 24장의 핵심은 땅이 하나님께로부터 형벌을 당한다.
यशायाह अध्याय 24 में मुख्य मुद्दा यह है कि परमेश्वर पृथ्वी को दंड देंगे।
이 문제에 대한 원인을 잘 우리가 이해를 해야 되겠습니다.
हमें इसका कारण समझना चाहिए।
우리 모든 인류 인생들은 하늘에서 이 지구 도피성으로 쫓겨 내려온 범죄한 영혼들입니다.
सभी मनुष्य पापी आत्माएँ हैं जिन्हें शरण नगर इस पृथ्वी पर निकाल दिया गया था।
범죄한 영혼들에게 하나님께서 회개할 수 있는 기회를 주셨습니다.
परमेश्वर ने पापी आत्माओं को पश्चाताप करने का अवसर दिया है।
하나님의 율례와 규례와 법도 속에는 죄사함이라는 내용이 다 들어가 있습니다.
परमेश्वर के नियमों और व्यवस्थाओं में पापों की क्षमा शामिल है।
근데 규례와 법도를 다 했다 이것을 깨뜨려 버렸다.
हालाँकि उन्होंने व्यवस्थाओं और नियमों को तोड़ दिया और उनका उल्लंघन किया।
이렇게 되니까 그 결과는 당연히 어떻게 되겠습니까?
इस प्रकार परिणाम क्या होगा? नई वाचा के माध्यम से परमेश्वर ने मानव जाति को उनके गंभीर पापों से क्षमा करने का अवसर दिया,
엄청 큰 용서받을 수 없는 죄를 지은 죄인에게 용서받을 수 있는 기회를 하나님께서 새 언약의 어떤 법으로서 허락했지만 이 땅에 있는 인류 인생들은 그걸 거절하고 또 원수 마귀가 어떻게 합니까?
लेकिन उन्होंने इसे अस्वीकार कर दिया। इसके अलावा शत्रु शैतान ने क्या किया है?
때와 법을 아주 교묘하게 바꿔버려서 온 세상 사람들로 하여금 지키지 못하게끔 변형을 또 시켜놨습니다.
शैतान ने चालाकी से परमेश्वर के नियत समयों और व्यवस्थाओं को बदल दिया ताकि लोग उनका पालन न कर सके।
이래서 하나님께서 선지자들을 끊임없이 시대마다 보내셔서 그들을 또 회개시키시고 또 구원하시려고 무척 많은 어떤 노력을 하셨습니다만 되지 않으니까 말세 친히 어떻게 하셨습니까?
यही कारण है कि परमेश्वर ने मानव जाति की पश्चाताप की ओर अगुवाई करने के लिए प्रत्येक युग में अपने नबियों को भेजा और उन्हें बचाने के प्रयास किए, लेकिन उन्होंने नहीं सुना। इस प्रकार उन्होंने अंत के दिनों में क्या किया? भले ही उन्होंने स्वर्गदूतों और नबियों को भेजा, लेकिन उन्होंने नहीं सुना।
천사를 보내도 안 되고 선지자를 보내도 되지가 않으니까 하나님께서 친히 이 땅에 말일에 오셔서 직접적인 가르침을 주시기 시작했습니다.
इस प्रकार परमेश्वर स्वयं अंत के दिनों में मानव जाति को सीधे तौर पर सिखाने के लिए इस पृथ्वी पर आए।
그리고 우리 모든 인류 인생들에게는 누구든지 목마르거든 영적인 바람이 있는 자들은 다 내게로 오라 말이에요.
उन्होंने मानव जाति से कहा, तुम सब जो आत्मिक रूप से प्यासे हो, मेरे पास आओ और जीवन का जल पियो।
성령과 신부께서 부르시는 마지막 기회의 시간이 우리 성령 시대라고 볼 수 있겠습니다.
पवित्र आत्मा का युग अंतिम मौका है जब आत्मा और दुल्हन मानव जाति को बुलाते हैं।
인류 구원을 위해서 하나님께서 성부시대 짐승을 통해서 제사 드리는 방법도 써보시고 또 새 언약 시대에 그 새 언약 진리로서 초림 3년과 재림 37년에 끊임없는 가르침을 친히 이 땅에 오셔서 전파도 해보셨습니다.
मानव जाति को बचाने के लिए परमेश्वर ने पिता के युग में पशुओं के बलिदान का उपयोग किया। नई वाचा के युग में वह इस पृथ्वी पर आए और अपने पहले आगमन पर तीन वर्षों तक और अपने दूसरे आगमन पर सैंतीस वर्षों तक नई वाचा का प्रचार किया। यदि संसार अभी भी नहीं फिरता तो और मौके नहीं है।
그래도 온 세계가 돌아오지 않으니까 이제는 더 이상 기회가 없습니다. 성부시대 한번 주셨죠.
परमेश्वर ने उन्हें पिता के युग में और पुत्र के युग में मौके दिए।
성자시대 기회 또 주셨죠. 성령의 시대 기회를 마지막 기회로 주셨는데도 이것마저도 거절하니까 이제 땅이 어떻게 된다고요?
पवित्र आत्मा के युग में परमेश्वर अंतिम मौका देते हैं, लेकिन यदि लोग इसे भी अस्वीकार करते हैं तो क्या होगा?
공허하게 되고 황무하게 되고 뒤집어 엎어지고 온통 깨어지고 말이죠.
पृथ्वी शून्य और उजाड़ हो जाएगी।
이런 어떤 그 역사가 일어날 수밖에 없는 지극히 사랑이 많으신 우리 하나님이십니다.
ऐसी घटनाएँ होंगी। हमारे परमेश्वर प्रेम से भरे हैं। क्या वह क्रोध करने में धीमे नहीं है?
노하기도 어떻게 한다고요?
परमेश्वर दयालु है और क्रोध करने में धीमे है।
노를 잘 발하지 않으시는 하나님이신데 이 지구인들에게 대한 이 회개의 역사를 이루어 보기 위해서 여러 가지 내용을 세우시기도 하시고 친히 오시기도 하시고
लोगों के पश्चाताप के लिए उन्होंने विभिन्न घटनाओं का नेतृत्व किया और यहां तक कि शरीर में इस पृथ्वी पर आए। उन्होंने सदोम और अमोरा के साथ साथ नूह के उदाहरणों को बनाया और पापों की क्षमा का मार्ग खोला।
이렇게 하면서 소돔 고모라의 교훈도 만드시고 노아의 교훈도 만드시고 죄 사함 받을 수 있는 이 길을.
이와 같이 열어놓으셨습니다만 끝내 사람들이 받아들이지 아니하니까 땅이 황무해지게 되고 뒤집어 엎어지는 이런 이제 형벌이 있게 될 것이다.
लेकिन लोगों ने इसे स्वीकार नहीं किया। इस प्रकार क्या होगा? पृथ्वी को दंड दिया जाएगा और उजाड़ दिया जाएगा।
이, 이 내용만 간단하게 보시면 하나님은 너무 자비가 없으신 하나님이 아니십니까 하고 오해하기가 쉽습니다.
यदि हम केवल इस अंश को देखें तो हम गलती से सोच सकते हैं, क्या परमेश्वर निर्दयी नहीं है? लेकिन वास्तव में परमेश्वर क्रोध करने में बहुत धीमे हैं।
하나님은 정말 노하기를 더디하십니다. 그러나 이 땅의 거민들은 패역함으로써 하나님의 율례와 규례와 법도를 멸시해버렸습니다.
लेकिन इस पृथ्वी के निवासी विद्रोही हैं। वे परमेश्वर के नियमों को तुच्छ समझते हैं।
아이, 그딴 걸 그 하느니 차라리 안 믿고 말지.
वे आसानी से कहते हैं, मैं परमेश्वर के नियमों का पालन करने के बजाय उन पर विश्वास न करना पसंद करूँगा।
이렇게 어떤 강팍한 말도 쉽게 내뱉어버렸습니다. 이래서 더 이상은 이제 기회가 없습니다.
इस प्रकार उनके लिए कोई और मौका बाकी नहीं है। परमेश्वर ने पिता के युग में और पुत्र के युग में मानव जाति की प्रतीक्षा की।
성부 시대 한번 기다려 주셨죠. 성자 시대 기다려 주셨죠.
चूँकि वे पवित्र आत्मा के युग में भी अस्वीकार कर रहे हैं, इसलिए परमेश्वर अब उन्हें अपना अनुग्रह नहीं दे सकते।
마지막 성령 시대까지 외면을 해버리니까 하나님께서는 그 은혜를 더 이상은 이제 주실 수가 없는 것입니다. 왜냐하면 빨리 천국으로 회개한 자녀들은 돌아오게끔 하셔야 됩니다.
ऐसा इसलिए है क्योंकि परमेश्वर चाहते हैं कि उनकी पश्चाताप करने वाली संतानें स्वर्ग के राज्य में लौट आए।
그래서 뜻을 이해하지 못하고 보는 분들은 하나님이 율법도 안 지킨다고 해서 이렇게까지 하시랴.
जो लोग परमेश्वर की इच्छा को नहीं समझते हैं, वे कह सकते हैं, क्या परमेश्वर को ऐसा करने की आवश्यकता है सिर्फ़ इसलिए क्योंकि हम उनकी व्यवस्था का पालन नहीं करते?
하늘나라에서 이미 용서받을 수 없는 죄를 짓고 지구 지상에 내려온 범죄한 천사들 아니겠습니까?
लेकिन क्या हम स्वर्गदूत नहीं है जिन्होंने अक्ष में पाप किया और इस पृथ्वी पर गिरा दिए गए?
하나님은 끊임없이 그들에게 내가 너희를 사랑한다는 메시지도 보내시고
परमेश्वर लगातार मानव जाति को संदेश भेजते हैं, जो दिखाता है कि वह उनसे कितना प्रेम करते हैं।
그러니 죄사함을 위해서는 이런 길로 너희가 반드시 준행하고 와야 된다고 말이죠.
इसलिए वह कहते हैं, अपने पापों की क्षमा पाने के लिए इस मार्ग पर चलो।
이래서 이제 우리에게 주신 하나님의 그 계명이 하나님의 그 율법이 중요하다는 것입니다.
यही कारण है कि परमेश्वर ने हमें जो नियम दिए हैं, वे बहुत महत्वपूर्ण हैं। यह कुछ ऐसा नहीं है जिसे हमें उनके अधिकार के बोझ के तले अनिच्छा से करना चाहिए।
하나님께서 명령하신 계명이니까 위험에 눌려서 그냥 어쩔 수 없이 해야 되는 그런 어떤 역사가 아닙니다. 안식일 교회 갈까 말까 아, 나 오늘 좀 귀찮은데 또 가야 되는가.
क्या मुझे सब्त के दिन चर्च जाना चाहिए या नहीं? मैं थोड़ा परेशान महसूस कर रहा हूँ। क्या मुझे सच में जाना है?
혹여 그런 사람이 있다라고 한다면
अगर कोई ऐसा सोचता है तो उन्हें इस मुद्दे के बारे में सोचना चाहिए जो स्वर्ग से जारी है।
하늘나라에서부터 이어지는 이 문제를 반드시 꼭 생각해 보셔야 되겠습니다. 왜 하나님께서 율법에 대해서 이렇게 강조를 하고 계시는가?
उन्हें यह समझने की ज़रूरत है कि परमेश्वर व्यवस्था पर क्यों ज़ोर देते हैं। यह लिखा है कि पृथ्वी शून्य और उजाड़ हो जाएगी।
땅이 완전히 공허하게 되고 땅이 깨어지고 깨어지고 땅이 뒤집어 엎어지고 요한일서 4장에는 하나님은 사랑이시라고 하셨는데 우리 자녀들을 위해서 아무 죄도 없으신 당신께서 십자가에 피 흘리시기까지 하시고 수많은 고초와 고난도 마다하지 아니하시는 그런 하나님이신데 왜 이렇게 엄청난 예언들을 이사야 24장을 통해서 하게 됐을까요?
पहला यूहन्ना अध्याय चार में लिखा है, परमेश्वर प्रेम है। परमेश्वर ने कठिनाइयों से गुजरने में संकोच नहीं किया और यहाँ तक कि उन्होंने अपनी संतानों के लिए क्रूस पर अपना लहू भी बहाया, भले ही वह पाप रहित थे। प्रेम के परमेश्वर ने यशायाह अध्याय 24 में इन गंभीर भविष्यवाणियों को क्यों दर्ज किया?
여러분 우리 하나님의 계명은 토요일이 안식일이 맞으니까 가자 이게 아닙니다.
सभी लोगों, परमेश्वर की आज्ञा केवल इस बारे में नहीं है कि शनिवार सब्त का दिन है।
그 속에 하나님의 어떤 뜻이 계시기 때문에 하나님의 계명을 지키지 않는다고 하는 사람들은 하나님 베풀어 주신 모든 은혜를 다 거절하는 사람들입니다.
चूँकि परमेश्वर की इच्छा उसमें है, इसलिए जो परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं मनाते हैं, वे उस अनुग्रह को अस्वीकार कर रहे हैं जो परमेश्वर ने उन्हें दिया है।
इसे दूसरे शब्दों में कहे तो परमेश्वर को हम पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है, जिन्होंने स्वर्ग में पाप किया और पृथ्वी पर गिरा दिए गए।
다시 말해서 하늘 아래에서 범죄하고 이 지상 세계로 쫓겨내려왔던 하나님께서 관심을 안 두셔도 그뿐인 이런 어떤 미미한 성인들이었습니다만 불쌍히 여기셔서 육체의 잠을 쓰시고 이 땅까지 오셔서 그 기별을 끊임없이 지금 다 알리고 있지 않습니까?
लेकिन उन्होंने हम पर दया की, शरीर में इस पृथ्वी पर आए और वह लगातार उद्धार के संदेश की घोषणा करते हैं। परमेश्वर ने वह सब किया है जो वह कर सकते थे।
하나님께서 하실 만큼 다 하신 겁니다. 여기서는 단지 율법과 규례와 법도라고 계명이라는 어떤 표현으로서만 기록되어 있습니다만 이 속에는 하나님의 정말 무한하신 사랑의 자비가 다 담겨 있는 것 아니겠습니까?
बाइबल में इसे केवल व्यवस्थाओं और नियमों के रूप में दर्ज किया गया है, लेकिन क्या उनमें परमेश्वर का असीम प्रेम और दया नहीं है?
이걸 이제 계속해서 거절하니까 여러분 참 좋은 음식이 있어서 좋은 뜻으로 이거 좀 한번 드셔보세요 하는데 아, 나 실수.
हालाँकि मानव जाति उन्हें अस्वीकार करती है। मान लीजिए कि आपके पास स्वादिष्ट भोजन है और अच्छे इरादों के साथ आप अपने पड़ोसी से कहते हैं, क्या आप इसे खाना चाहेंगे?
좋은 음식이 어디서 또 생겨서 또 이웃과 좀 정을 나눠야 되겠다 싶어서 가져갔는데 아 실수.
लेकिन प्रतिक्रिया आती है, मुझे नहीं चाहिए। कुछ समय बाद आप उनसे फिर से पूछते हैं, लेकिन वे मना कर देते हैं।
여러분 계속해서 그런 거절을 당한다고 한다면 어떻게 하시겠습니까?
सभी लोगों,
그 다음에는 가져가고 싶겠습니까?
यदि आपको बार बार अस्वीकार किया जाता है तो आप क्या करेंगे? क्या आप उनके साथ फिर से साझा करना चाहेंगे?
우리 하나님께서 마찬가지십니다.
परमेश्वर के साथ भी ऐसा ही है।
장구한 세월 속에 선지자들을 보내시고 제도를 세우시고 저들에게 회개할 수 있는 기회를 주는 것이 이 방법이 좋을까 저 방법이 좋을까 하다가 끝내는 당신 자신을 십자가에 희생시키는 이와 같은 방법까지 선택을 하신 것 아니겠습니까?
कई वर्षों तक परमेश्वर ने अपने नबियों को भेजा और यह सोचकर व्यवस्था की स्थापना की, उनके पश्चाताप के लिए कौन सा तरीका बेहतर होगा। अंत में क्या उन्होंने क्रूस पर स्वयं को बलिदान करने का चुनाव नहीं किया? अपने बहुमूल्य लहू के द्वारा उन्होंने नई वाचा नामक मार्ग को प्रशस्त किया ताकि मानव जाति स्वर्ग में लौट सके।
거기서 흘리신 그 보혈의 피를 통해서 천국에 올 수 있도록 새 언약이라는 길을 만들어 놓으셨는데 말이에요.
लेकिन अगर वे इसे स्वीकार नहीं करते हैं तो कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा है।
이것마저도 원치 않고 용납지 아니하니까 이제는 더 이상 방법이 없는 것입니다. 그러므로 저주가 땅을 삼켰고 그 중에 거하는 자들이 뭘 당했다고요?
इस कारण पृथ्वी को शाप ग्रसेगा और उसके लोगों का क्या होता है? उसमें रहने वाले दोषी ठहरेंगे।
정죄함을 당했다. 그들이 하나님의 자비를 받아들이지 않겠습니다 하는 것을 어떤 행동을 통해서 알 수 있느냐 하면 하나님 주신 율법을 범하고 율례를 어기고 규례와 법도를 소홀히 여기고 시온의 백성들 외에는 전부가 다 그렇게 하니까 구원이 시온에 있고 영생이 시온에 있다라고 하는 이유도 바로 거기에서 나온 것 아니겠습니까?
हम कैसे जान सकते हैं कि उन्होंने परमेश्वर की दया को अस्वीकार कर दिया? यह उनके कार्यों के माध्यम से है। उन्होंने परमेश्वर की व्यवस्थाओं और नियमों का उल्लंघन किया। सिय्योन के लोगों को छोड़कर अन्य सभी इस तरह से कार्य करते हैं। क्या इसलिए यह नहीं लिखा है कि उद्धार और अनंत जीवन सिय्योन में है? परमेश्वर कहते हैं, यदि तुम मेरी प्रजा हो तो जल्दी से सिय्योन में जाओ।
내 백성이라면 굳게 시온으로 들어가라. 들어가지 못하는 사람들은 전부 하나님의 선하신 그 뜻을 받아들이지 않겠다라는 하나의 어떤 표시가 되는 것입니다.
जो लोग सिय्योन में प्रवेश नहीं करते हैं वे एक बात का संकेत देते हैं कि उनका दृढ़ संकल्प परमेश्वर की भली इच्छा को अस्वीकार करना है।
그러니 본래 그들이 지었던 죄에 대한 어떤 그 형벌을 심판을 내리시게 되는 것이죠.
इसलिए उनका न्याय किया जाएगा और उनके मूल पापों के लिए उन्हें दंडित किया जाएगा।
예, 그래서 최근 우리 주위에 일어나고 있는 많은 어떤 일들, 뭐 전쟁이 됐든 뭐 자연재해가 됐든 뭐 지진 이런 여러 가지 어떤 징조들을 바라보게 될 때 하나님의 계명과 또 율법과 율례와 법도를 우리가 가서 가르쳐야 되지 않겠습니까?
जब हम अपने चारों ओर युद्ध, प्राकृतिक विपत्ति और भूकंप जैसे चिन्हों को होते हुए देखते हैं, तो क्या हम यह नहीं समझ सकते हैं कि हमें जाकर उन्हें परमेश्वर के नियमों और व्यवस्थाओं को सिखाना चाहिए?
우리는 열심히 가서 또 전하고 가르쳐주고 아, 이래서 이제 우리가 죄 사함을 받을 수 있었군요.
हमें लगन से प्रचार करना चाहिए। मानव जाति को यह कहते हुए एक आभारी हृदय से परमेश्वर के पास आना चाहिए, वाह, इस तरह से हमें क्षमा किया जा सकता है।
감사하는 마음으로 하나님께 나와야 되겠는데 그것마저도 거절하고 시간 없다고 하고
लेकिन इसके बजाय वे यह कहते हुए मना कर देते हैं, मेरे पास समय नहीं है।
하늘에 죄 짓고 이 땅에 내려온 죄인들이 죄 사함의 어떤 기회를 거절하도록 사단이 그렇게 만든 것 같습니다.
शैतान ने इसे इस तरह से बनाया ताकि स्वर्गीय पापी पापों की क्षमा के संदेश को अस्वीकार कर दे। उसने चालाकी से नियत समयों और व्यवस्थाओं को बदल दिया।
때와 법을 교묘하게 만들어서 모든 사람들에게 일반화되고 하나님께서 베풀어 주신 이 선하신 죄사함의 길을 따라가야 이 땅에서의 최고의 어떤 그 삶이라고 볼 수가 있겠습니다.
पापों की क्षमा के अनुग्रहपूर्ण मार्ग का पालन करना, जो परमेश्वर ने मानव जाति को दिया है, जीवन जीने का सबसे उत्तम तरीका है।
왜 율법이라는 말씀이나 영원한 언약이라는 표현이 계속해서 반복적으로 나올까요?
व्यवस्था और सनातन वाचा शब्द बार बार क्यों प्रकट होते हैं?
이 모든 것은 하늘에서 영원히 죽을 수밖에 없는 그 죄를 지었던 우리 인류 인생들에게 죄사함 받을 수 있는 이와 같은 기회를 특별히 주신 것인데 그 길마저도 따라가지 않겠다라고 인류가 다른 일로 더 바쁘다고 하니까 얼마나 하나님께 베풀어 주신 선의를 대적하는 이와 같은 그 행위가 되겠냐는 것입니다.
यह मानव जाति को पापों की क्षमा प्राप्त करने के लिए दिया गया एक विशेष अवसर है, जिन्होंने स्वर्ग में अनंत मृत्यु के योग्य पाप किए। लेकिन चूंकि वे कह रहे हैं, मैं उनका पालन नहीं करूंगा, मैं अन्य चीजों में बहुत व्यस्त हूं, इसलिए क्या वे परमेश्वर की भली इच्छा का विरोध नहीं कर रहे हैं? हम इस संसार की किसी भी चीज से स्वर्ग में किए गए पापों का भुगतान नहीं कर सकते।
우리가 천상의 그 지은 죄에 대해서는 정말 세상의 그 어떤 것으로도 갚을 수가 없습니다. 이래서 회개한 사람들은 성령과 신부가 부르실 때 빨리 와서 저 회개하겠습니다.
जब आत्मा और दुल्हन बुलाते हैं तो पश्चाताप करने वालों को यह कहते हुए जल्दी आना चाहिए, मैं पश्चाताप करता हूं,
용서해 주십시오.
कृपया मुझे क्षमा कीजिए, और नई वाचा के नियमों और व्यवस्थाओं का पालन करना चाहिए।
하는 뜻으로 새 언약의 원리와 규례와 법도를 존중하고 지킬 줄 아는 것 아니겠습니까? 예, 로마서 6장을 한번 봅시다.
आइए हम रोमियो अध्याय छह पर जाए।
6장 18절의 말씀을 보시면 죄에게서 해방되어 의의 종이 되었다고 했습니다.
अध्याय छह आयत अठारह में यह कहता है, और पाप से छुड़ाए जाकर धार्मिकता के दास हो गए।
그럼 죄에서 해방시켜 주시는 이와 같은 그 일이라고 한다면 죄를 사해 주시는 일 아니겠습니까?
हम अपने पापों से कैसे छुड़ाए जा सकते हैं? क्या यह हमारे पापों की क्षमा के द्वारा नहीं?
죄를 사해 주시는 이와 같은 하나님께 17절에서는 어떻게 말하고 있습니까?
आयत सत्रह परमेश्वर के बारे में क्या कहती है, जो हमारे पापों को क्षमा करते हैं?
하나님께 감사리로다 했습니다.
परमेश्वर का धन्यवाद हो।
이런 어떤 은혜를 우리의 어떤 근본적인 영혼 세계의 일들을 올바르게 이해하고 또 안식일이 세상 그 어떤 일보다도 더 중요한 어떤 위치에 있다는 것을 이제 깨달을 때가 된 것 같습니다.
अब हमें आत्मिक दुनिया को सही ढंग से समझने और यह महसूस करने की आवश्यकता है कि सब्त का दिन दुनिया की किसी भी चीज से अधिक महत्व रखता है।
예. 세상 것과 하나님의 것 저울질할 필요가 없습니다.
परमेश्वर की वस्तुओं के साथ संसार की वस्तुओं को तोलने की कोई आवश्यकता नहीं है।
저울 위에 올려놨다는 자체가 이건 하나님을 욕되게 하는 것입니다.
केवल उन्हें तराजू पर रखना ही परमेश्वर का अपमान करना है।
예, 그래서 로마서 6장 23절에 보면 죄의 삯은 사망이요라고 했습니다.
रोमियो अध्याय छह आयत तेईस में यह लिखा गया है, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है।
예. 그 죄의 삯하는 것은 죄의 대가라고 이렇게 이해를 하시면 되겠습니다.
पाप की मजदूरी पाप का परिणाम है।
우리가 어떤 죄를 지었던 간에 결과물이 고요.
हमारे पापों का परिणाम क्या है?
예.
मृत्यु के द्वारा हमारे पापों का भुगतान किया जाता है।
죽음이라는 이것으로서 우리 죄가 갚아진다고 하는 여러분 교통법규 조금 어긴다고 해서 사형 판결을 내리거나 죽음에 이르게 합니까?
सभी लोगों, क्या आपको ट्रैफ़िक कानूनों का उल्लंघन करने के लिए मौत की सजा मिलती है?
경범죄라고 하죠.
इसे छोटा अपराध कहा जाता है।
예를 들어서 뭐 담배를 길가에 아무렇게나 투기를 했다.
उदाहरण के लिए, किसी ने सड़क पर सिगरेट फेंकी
그런 사람들을 데려다가 사형시킵니까?
तो क्या उन्हें मार डाला जाएगा?
그런 사람들은 사형 근처에도 오지 않습니다.
ऐसे लोगों को मौत की सजा नहीं मिलती है। फिर यदि किसी को मृत्युदंड मिलता है तो उसने एक अक्षमय पाप किया है।
사형에 해당되는 죄를 지었다고 하는 것은 용서받을 수 없는 죄입니다. 우리 지구촌 안에서도 아직까지 사형제도가 살아있는 어떤 그런 국가들이 들어들어 있습니다.
कुछ देश ऐसे हैं जहाँ मृत्युदंड प्रणाली सक्रिय है। क्या उन क्रूर अपराधों के लिए मृत्युदंड नहीं दिया जाता जो कभी नहीं किए जाने चाहिए?
그 보면 그 사회에서는 도저히 존재해서는 아니 될 아주 흉식하고 흉악한 죄, 사형을 언도하지 않습니다.
हमने ऐसा अक्षमय पाप किया है।
우리가 지었던 죄가 바로 그런 부류의 죄랍니다. 그래서 죄의 삯은 사망이요 하나님의 은사는 하나님께서 우리에게 베풀어 주신 그 은혜는 그리스도 예수 우리 주 안에 있는 뭐라고요?
इस प्रकार यह लिखा है, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, परंतु परमेश्वर का वरदान हमारे प्रभु मसीह यीशु में। परमेश्वर ने हमें क्या अनुग्रह दिया है? अनंत जीवन है। क्या इसलिए उन लोगों को अनंत जीवन की प्रतिज्ञा नहीं दी गई है जिनके पाप क्षमा कर दिए गए हैं?
그래서 죄 사함을 받는 사람들에게는 전부 영생이라는 이와 같은 축복이 이어지는 것 아니겠습니까? 예. 하나님의 계명은 그냥 이렇게 말로서 중요하다 중요하다가 아닙니다.
परमेश्वर की आज्ञा शब्दों में यह कहने के बारे में नहीं है कि यह महत्वपूर्ण है।
성경에 보면 몇 장 몇 절에 맞으니까 뭐 이걸 지켜야지 이렇게 하지 마시고요.
हमें यह नहीं कहना चाहिए, इसे मानो क्योंकि यह बाइबल के अध्याय और आयत में है।
이제는 하늘의 것과 연결을 시켜 보십시오.
स्वर्ग की चीजों के साथ इसे जोड़िए।
하늘에서 악한 일을 한 죄인들을 용서를 베푸시고 은혜를 베푸시는데 그냥 말로 용서하노라가 아니라
परमेश्वर उन पापियों को क्षमा करते हैं जिन्होंने स्वर्ग में दुष्ट कार्य किए हैं, केवल अपने वचनों से नहीं कि मैं तुम्हें क्षमा करता हूं, लेकिन अपनी मृत्यु के द्वारा क्या उन्होंने हमारे लिए उनके लहू में भाग लेने के लिए सत्य को स्थापित नहीं किया?
당신의 죽음으로써 그 보혈에 동참할 수 있는 이와 같은 진리를 세워놓지 않습니까? 이랬는데도 불구하고 그걸 지키지 않고 깨버리니까
इसके बावजूद लोग इसे नहीं मानते, लेकिन इसका तिरस्कार करते हैं।
조롱하니까 멸시하니까 이 더 이상의 기회가 이제 없는 겁니다.
उनके पास और कोई मौका नहीं है,
하나님의 언약은 전부 그렇게 해서 이루어진 것이기 때문에 어느 것 하나라도 가벼이 여기고 소홀히 생각해서는 안 되겠습니다.
क्योंकि परमेश्वर की वाचाएँ उनके बलिदान के साथ पूरी हुई। इसलिए हमें उन्हें हल्के से नहीं लेना चाहिए या उनकी उपेक्षा नहीं करनी चाहिए।
예레미야 우리 31장 31절을 봅시다.
आइए यिर्मयाह अध्याय 31 आयत 31 देखें। फिर यहोवा की यह भी वाणी है, सुन, ऐसे दिन आने वाले हैं जब मैं इज़राइल और यहूदा के घरानों से वह क्या बांधेंगे?
나 여호와가 말하노라 보라 날이 이르리니 내가 이스라엘 집과 유다 집에 뭘 세운다고요? 새 언약을 세우겠다 그랬습니다.
नई वाचा बांधूँगा।
32절에 보시면 나 여호와가 말하노라 이 언약은 내가 그들의 열조의 손을 잡고 애굽 땅에서 인도하여 내던 날에 세운 것과 같이 아니할 것은 내가 그들의 남편이 되었어도 그들이 내 언약은 파했습니다.
आयत 32 में यह लिखा है, वह उस वाचा के समान न होगी जो मैंने उनके पुरखाओं से उस समय बांधी थी जब मैं उनका हाथ पकड़कर उन्हें मिस्र देश से निकल लाया, क्योंकि यद्यपि मैं उनका पति था तो भी उन्होंने मेरी वह वाचा तोड़ डाली।
32절에 내 언약을 파였음이라 하는 것은 깨뜨렸다는 것이죠.
आयत बत्तीस में यह लिखा है, उन्होंने मेरी वह वाचा तोड़ डाली, उन्होंने इसे नहीं माना।
지키지를 않은 겁니다. 성부시대, 성자시대, 성령의 시대까지 거쳐서 기회를 지금 하나님께서 계속 주고 계십니다.
परमेश्वर हमें पिता के युग, पुत्र के युग और पवित्र आत्मा के युग में मौका देते हैं। आयत तैतीस, परंतु जो वाचा मैं उन दिनों के बाद इज़राइल के घराने से बांधूँगा वह यह है, मैं वह क्या संवाएँगे?
33절입니다. 나 여호와가 말하노라. 그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집에 세울 언약은 이러하니 곧 내가 나의 법을 하나님의 법을 어떻게 한다고요?
अपनी व्यवस्था उनके मन में संवाऊँगा और उसे उनके हृदय पर लिखूँगा, और मैं उनका परमेश्वर ठहरूँगा और वे मेरी प्रजा ठहरेंगे।
그들의 속에 두며 그 마음에 기록하여 나는 그들의 하나님이 되고 그들은 내 백성이 될 것이라 하고 했습니다.
यहोवा की यह वाणी है।
죄 사함의 길을 받아들인 사람들은 하나님의 법이 어디에 있습니까?
जो पापों की क्षमा के मार्ग को स्वीकार करते हैं उनके लिए परमेश्वर की व्यवस्था कहाँ है?
그 중심에 그 마음에 새겨진다고 했습니다.
परमेश्वर इसे उनके हृदयों पर अंकित करेंगे।
예. 이사야 51장 7절의 말씀 보겠습니다.
आइए यशायाह अध्याय इक्यावन आयत सात देखें। हे धर्म के जानने वालों, जिनके मन में क्या है?
의를 아는 자들아 마음에 뭐가 있는 내 백성이라고 했습니까?
मेरी व्यवस्था है।
내 율법이 있는 백성들 너희는 나를 듣고 사람의 훼방을 두려워 말라.
तुम कान लगाकर मेरी सुनो, मनुष्य की नामधराई से मत डरो।
우리가 지금 걸어가고 있는 이 길이 정말 옳은 길이니까 사람들이 어떤 훼방을 하더라도 두려워하지 말라는 거예요.
दूसरे शब्दों में परमेश्वर का मतलब था, जिस मार्ग पर तुम चल रहे हो वह सही मार्ग है, इसलिए लोगों से मत डरो। स्वर्ग वह स्थान है जहाँ हम सर्वदा के लिए रहेंगे।
우리가 영원히 살 것은 천국입니다. 사람의 비방에 놀라지 말라.
और उनके निंदा करने से विस्मित न हो, क्योंकि घुन उन्हें कपड़े के समान और कीड़ा उन्हें ऊन के समान खाएगा, परंतु मेरा धर्म अनंत काल तक और मेरा उद्धार पीढ़ी से पीढ़ी तक बना रहेगा।
그들은 옷같이 좀에게 먹힐 것이며 그들은 양털같이 벌레에게 먹힐 것이거든 나의 의는 영원히 있겠고 나의 구원은 세세에 미칠 것이다.
जो लोग परमेश्वर से पापों की क्षमा प्राप्त करते हैं और उद्धार के मार्ग पर चलते हैं, उनके लिए क्या यह अनुग्रह हमेशा के लिए नहीं रहता है?
하나님을 통해서 죄 사함을 받고 구원의 길에 나아간 사람들, 그 은혜는 영원 세세토록 보존되고 존재되는 것 아니겠습니까? 그러니 사람들의 어떤 훼방에 두려워하지 말라.
इसलिए परमेश्वर कहते हैं, मनुष्य की नामधराई से मत डरो।
절대 놀라지 말라. 하나님의 율례와 규례와 법도를 받아들인 사람들을 사자의 밥이 되기도 하고
जिन्होंने परमेश्वर के नियमों और व्यवस्थाओं को स्वीकार किया, वे सिंहों का भोजन बन गए, वे मानव मोमबत्ती भी बन गए।
인간 촛대라고 해서 불태워 죽이기도 하고 수많은 어떤 잔인한 방법을 가지고 사단은 하나님의 이 죄 사함의 길을 막으려고 했어요.
क्रूर तरीकों से शैतान ने पापों की क्षमा के परमेश्वर के मार्ग में बाधा डालने का प्रयास किया,
그렇지만 끊임없이 하나님의 그 음성을 들을 줄 아는 귀를 가진 사람들은 시대마다 다 하나님께로 또 돌아오게 되었고 결국 성령 시대에는 1600년이라는 기나긴 세월 속에 묻혀 있었던 유월절 새 언약의 그 진리를 우리 자녀들에게 또 주시기 위해서 하나님의 교회라는 정식 명칭을 붙이고 시작했습니다.
लेकिन जिनके पास परमेश्वर की आवाज सुनने के लिए कान है, उन्हें हर युग में परमेश्वर के पास लौटना है। इसलिए अपनी संतानों को फिर से नई वाचा फसह देने के लिए, जो 1600 से अधिक वर्षों से गुप्त था, परमेश्वर ने पवित्र आत्मा के युग में चर्च ऑफ गॉड की स्थापना की।
그래서 우리 하나님께서 여기에 보니까 의를 아는 자들아 마음에 내 율법이 있는 백성들아,
इसलिए उन्होंने कहा, हे धर्म के जानने वालों, जिनके मन में मेरी व्यवस्था है।
이 백성들이 내 백성들이지 주여 주여 부르짖는다고 해서 내 백성이 아니라는 것입니다.
उनका मतलब था कि ऐसे लोग उनके लोग हैं, न कि वे जो हे प्रभु हे प्रभु चिल्लाते हैं।
예, 다시 예레미야 우리 31장으로 한번 넘어가 보겠습니다.
आइए हम यिर्मयाह अध्याय इकतीस पर वापस जाएँ।
우리가 가고 있는 이 길은 의의 길이고 정로의 길이고 영원한 천국길이고 하나님께서 죽으시면서까지 만들어 놓으신 길이기 때문에 이 길은 결단코 세상 누가 와서
जिस मार्ग पर हम चल रहे हैं वह धार्मिकता का मार्ग है और अनंत स्वर्ग के राज्य का मार्ग है, जिसे परमेश्वर ने अपनी मृत्यु के द्वारा बनाया है। इसलिए हमें दूसरों पर ध्यान नहीं देना चाहिए जो हमें लुभाते हैं और मार्ग को बिगाड़ने का प्रयास करते हैं।
유혹하고 영지를 시킨다고 하더라도 거기에 우리가 귀 기울여서는 안 된다는 것입니다.
आइए आयत चौंतीस देखें।
34절에 봅니다. 그들이 다시는 각기 이웃과 형제를 가르쳐 이르기를 너는 여호와를 알라 하지 아니하리니 이는 작은 자로부터 큰 자까지 다 나를 알미라.
तब उन्हें फिर एक दूसरे से यह न कहना पड़ेगा कि यहोवा को जानो, क्योंकि यहोवा की यह वाणी है, छोटे से लेकर बड़े तक सब के सब मेरा ज्ञान रखेंगे, क्योंकि मैं परमेश्वर क्या क्षमा करेंगे?
내가 그들의 뭘 사한다고요? 죄악을 사하겠다 했습니다.
उनका अधर्म क्षमा करूँगा।
그 무슨 죄악입니까?
हमने क्या किया?
물론 이 지상에서 지은 죄도 되겠습니다만 하늘 천상에 있을 때 지었던 끔찍했던 그 죄악들조차도 다 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라.
वह न केवल हमारे द्वारा इस पृथ्वी पर किए गए पापों को, बल्कि स्वर्ग में किए गए भयानक पापों को भी क्षमा करेंगे, क्योंकि मैं उनका अधर्म क्षमा करूँगा और उनका पाप फिर स्मरण न करूँगा।
여호와의 말이니라 했습니다.
इस उद्देश्य के लिए उन्होंने कौन सी वाचा स्थापित की?
이렇게 하려고 무슨 언약을 세우셨다고요?
क्या उन्होंने नई वाचा की स्थापना नहीं की?
새 언약을 세우신 거 아닙니까? 예. 그러니까 이사야 24장에도
यशायाह अध्याय चौबीस में यह लिखा गया है कि पृथ्वी नष्ट हो जाएगी क्योंकि उन्होंने सनातन वाचा यानी नई वाचा को तोड़ा है।
땅이 황무해지고 뒤집어 엎어지는 것이 영원한 언약, 즉 새 언약을 파였기 때문이다. 즉 새 언약을 깨뜨려버렸기 때문이다.
ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्होंने नई वाचा का पालन नहीं किया, बल्कि उसका तिरस्कार किया।
멸시해버렸기 때문이다. 계속 거절하는 이웃집 그 아저씨처럼 말이죠.
वे उस पड़ोसी के समान है जो भोजन लेने से इनकार करता रहता है।
성의 뜻으로 드셔보시라고 주면 아, 저 그, 그런 음식 안 먹습니다.
यदि हम अच्छे इरादों के साथ भोजन को देते हैं, लेकिन यह सुनते हैं नहीं मैं उस तरह का भोजन नहीं खाता, तो हम अप्रसन्न महसूस करेंगे।
이런 것만 하더라도 우리가 언짢은데 용서받을 수 없는 죄를 지었던 그 죄인에게 하나님께서 당신의 몸을 내주면서까지 길을 만들어 주신데도 불구하고 그 길을 외면하고 있으니까 이제 더 이상의 어떤 방법이 없습니다.
इस बारे में सोचिए कि अक्ष में पाप करने वाले पापियों के लिए अपना शरीर बलिदान करने के बावजूद परमेश्वर को कैसे अनदेखा किया जाता है। अब कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा है।
이제는 하나님의 공의로우신 심판이 이제 내릴 수밖에 없는 그런 입장이 될 수밖에 없는 것 아니겠습니까?
क्या परमेश्वर का न्याय होना अनिवार्य नहीं है?
예, 그래서 마지막 여인의 남은 자손들, 하나님 편에 선 자들은 반드시 어떤 걸 지킨다고 했죠?
इस प्रकार स्त्री की शेष संतान जो परमेश्वर के पक्ष में खड़ी है, क्या मानती है?
한번 그 장면 보도록 합시다.
आइए उस दृश्य को देखें।
계시록 14장 12절 말씀 보도록 합시다.
प्रकाशित वाक्य अध्याय चौदह, आइए आयत बारह देखें। पवित्र लोगों का धीरज इसी में है जो वे क्या मानते हैं?
성도들의 인내가 여기나니 저희는 뭘 지키더라고요?
वे परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं।
하나님의 계명을 지키는 자들이라 하고 했어요.
ये वचन क्यों दर्ज किए गए हैं?
왜 이 말씀이 있느냐 이겁니다. 하나님께서 베풀어 주신 그 구원의 은혜를 받아들이고 우리 죄사함을 위해서 희생하신 아버지 어머니의 노고와 수고에 대해서도 잘 이해하기 때문에 어디든지 하나님의 계명이라는 이 대목이 꼭 수식어처럼 따라다니지 않습니까?
चूँकि इन लोगों ने परमेश्वर का उद्धार का अनुग्रह प्राप्त किया है और पिता और माता की कड़ी मेहनत को समझते हैं, जिन्होंने पापों की क्षमा के लिए बलिदान किया, इसलिए क्या वाक्यांश परमेश्वर की आज्ञाएँ हमेशा उनके साथ एक योग्यता के रूप में नहीं आता है?
그리고 13절에만 보면 내가 들으니 하늘에서 음성이 나서 가로되 기록하라 작은 주 안에서 죽은 자들이 복이 있도다 하시며 성령이 가라사대 그러하다.
आइए आयत तेरह देखें। फिर मैंने स्वर्ग से यह शब्द सुना, लिख, जो मृतक प्रभु में मरते हैं वे अब से धन्य हैं। आत्मा कहता है हाँ, क्योंकि वे अपने सारे परिश्रम से विश्राम पाएँगे और उनके कार्य उनके साथ हो लेते हैं।
저희의 수고를 거치고 쉬리니 이는 저희의 행한 일이 따름이라 하시더라 하고 했습니다.
चूँकि परमेश्वर की आज्ञा बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए स्वर्ग की चीजों को हमेशा प्राथमिकता दी जानी चाहिए।
하나님의 이 계명은 그만큼 중요하기 때문에 언제나 하늘의 것이 우선시 될 수 있어야 된다는 것이죠.
आइए प्रकाशित वाक्य अध्याय बारह आयत सत्रह देखें।
예. 계시록 12장 17절의 말씀 보겠습니다.
용이 여자에게 분노하여 돌아가서 사단이 여자에게 분노하여 돌아가서 그 여자의 남은 자손 곧 뭘 지키는 자들이라고요?
तब अजगर अर्थात शैतान स्त्री पर क्रोधित हुआ और उसकी शेष संतान से वे क्या मानते हैं?
용이 사단이 화를 낼 정도 같으면 절대 합할 수 없는 원수관계입니다.
अजगर यानी शैतान स्त्री पर क्रोधित हुआ। वे शत्रु हैं।
원수라고 한다면 여러분 사단의 반대편에 계신 분이시구나 이해할 수 있겠죠.
इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि स्त्री शैतान के विपरीत पक्ष में है है ना? तब अजगर स्त्री पर क्रोधित हुआ और उसकी शेष संतान से वे क्या मानते हैं?
용이 여자에게 분노하여 돌아가서 그 여자의 남은 자손 뭘 지키는 사람들이라고요?
जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते और यीशु की गवाही देने पर स्थिर है, लड़ने को गया और वह समुद्र के बालू पर जा खड़ा हुआ।
하나님의 계명을 지키며 예수의 증거를 가진 자들로 더불어 싸우려고 바다 모래 위에 서더라 했습니다. 이미 창세기 3장에 하나님께서 사단과 그 여자인 하와를 원수관계로 맺어 놓으셨습니다.
उत्पत्ति अध्याय तीन में परमेश्वर ने शैतान और स्त्री हवा के बीच शत्रुता स्थापित की।
내가 너로 여자와 원수가 되게 하고 너의 후손도 여자의 후손과 원수가 되게 하고
परमेश्वर ने कहा, मैं तेरे और स्त्री के बीच में और तेरे वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन्न करूँगा।
너의 후손은 여자의 후손의 발꿈치를 상하게 할 것이고 여자의 후손은 내 머리를 상하게 할 것이다 말이에요.
वह तेरे सिर को कुचल डालेगा और तू उसकी एड़ी को डसेगा।
그럼 하나님의 계명을 이와 같이 지키는 이 사람들만이 사단의 반대편에 위치하고 있는 사람들이라는 사실을 계시록 12장 17절을 통해서 이해할 수 있지 않습니까?
इसलिए प्रकाशित वाक्य अध्याय बारह, आयत सत्रह के अनुसार, केवल वे जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं, शैतान के विपरीत पक्ष में खड़े हैं।
예. 용이 그 여자와 싸우려고 바다 모래 위에 섰더라라고 되어 있지 않습니까?
क्या यह नहीं लिखा है कि अजगर उस स्त्री से युद्ध करने गया?
그럼 용과 대적하는 여자는 창세기 우리 3장의 예언으로 보면 모든 산자의 어미가 됩니다 하신 바로 하늘 어머니를 뜻하고 계시지 않습니까?
फिर उत्पत्ति अध्याय तीन की भविष्यवाणी के अनुसार, क्या स्त्री स्वर्गीय माता को नहीं दर्शाती, जो सब जीवित प्राणियों की माता है?
네. 그 어머니 편에 서 있는 이와 같은 백성들은 반드시 하나님의 계명을 지킨다는 이와 같은 특징을 가지고 있습니다.
इसलिए जो लोग माता के पक्ष में खड़े होते हैं, वे परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं।
하나님께서 열어놓으신 죄사함의 어떤 그 모든 진리를 받아들이고 저도 죄사함 주셔서 천국 가게 해주셔서 아버지 어머니 그 은혜에 영원토록 감사와 영광과 찬양만 드리겠습니다 하고 따르는 무리들입니다.
वे पापों की क्षमा के सत्य को यह कहते हुए स्वीकार करते हैं, मैं पिता और माता को सर्वदा धन्यवाद, महिमा और स्तुति दूँगा, जिन्होंने मेरे पापों को क्षमा किया और मुझे स्वर्ग में प्रवेश करने दिया और ईमानदारी से परमेश्वर का पालन करते हैं।
이 무리들만 이 지상에서 유일하게 사단 편에 서지 아니하는 사람들입니다.
इस पृथ्वी पर केवल यही लोग शैतान के पक्ष में नहीं खड़े हैं,
오직 하나님 편에 서 있는 사람들이죠.
वे परमेश्वर के पक्ष में खड़े हैं।
계시록 13장을 보면 나머지는 다 어떻게 했다고요?
प्रकाशित वाक्य अध्याय तेरह के अनुसार बाकी लोगों के साथ क्या हुआ? सारी पृथ्वी के लोग उस पशु के पीछे पीछे अचंभा करते हुए चले।
이상히 여겨 짐승을 다 따르더라 했습니다. 다시 말해서 하나님의 계명 받아들이지 않는 사람들입니다.
दूसरे शब्दों में, वे परमेश्वर की आज्ञाओं को स्वीकार नहीं करते हैं। वे परमेश्वर की व्यवस्था का पालन नहीं करते।
하나님의 율법 지키지 않는 사람들,
वे नई वाचा को स्वीकार करने से इनकार करते हैं।
새 언약 절대 용납하지 않는 이런 입장에 있는 사람들입니다. 예, 그래서 하나님께서 이 땅에 오셔서 새 언약의 법을 주실 때 그냥 준다라고 되어 있지 아니하고 너희를 위하여 주는 것이다 하고 이렇게 분명히 언급해 놓지 않습니까?
जब परमेश्वर मानव जाति को नई वाचा देने के लिए इस पृथ्वी पर आए तो क्या उन्होंने यह नहीं कहा, यह तुम्हारे लिए दिया गया है? आइए लूका अध्याय बाईस आयत सात देखें।
누가복음 22장 7절의 말씀 봅시다. 누가복음 22장 7절.
लूका अध्याय बाईस आयत सात। तब अखमीरी रोटी के पर्व का दिन आया, जिसमें फसह का मेमना बलि करना आवश्यक था।
유월절 양을 잡을 무교절일이 이른지 예수께서 베드로와 요한을 보내시며 가라사대 가서 우리를 위하여 유월절을 예비하여 우리로 먹게 하라.
यीशु ने पतरस और यूहन्ना को यह कहकर भेजा, जाकर हमारे खाने के लिए फसह तैयार करो। आइए हम आयत चौदह पर जाए।
14절로 넘어갑니다.
जब फसह के लिए घड़ी आ पहुँची तो वह प्रेरितों के साथ भोजन करने बैठा और उसने उनसे कहा, मुझे बड़ी लालसा थी कि दुख भोगने से पहले यह फसह तुम्हारे साथ खाओ।
때가 이르매 즉 유월절 때가 이르매 예수께서 사도들과 함께 앉으사 이르시되 내가 고난받기 전에 너희와 함께 이 유월절 먹기를 원하고 원하였노라.
आइए हम आयत उन्नीस पर जाए।
19절로 또 넘어가겠습니다.
फिर उसने रोटी ली और धन्यवाद करके तोड़ी और उनको यह कहते हुए दी, यह मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है।
또 떡을 가져 사례하시고 떼어 저희에게 주시며 가라사대 이것은 너희를 위하여 주는 내 몸이라. 누구를 위하여 주는 것이라고요?
यह किसके लिए है? यीशु ने कहा, यह मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है।
너희를 위하여 주는 내 몸이라 했습니다. 십자가의 희생으로 만들어진 결과물이 바로 이 새 언약 하나님의 율법이요 율례요 규례요 계명 아니겠습니까?
क्रूस पर उनके बलिदान का परिणाम नई वाचा है। क्या यह परमेश्वर की व्यवस्था, नियम और आज्ञा नहीं है?
너희를 위하여 주는 내 몸이다.
यह मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है, हमें क्या करना चाहिए?
너희가 이를 어떻게 하라고요? 행하여 나를 기념하라 하시고 저녁 먹은 후에 잔도 이와 같이 하여 가라사대 이 잔은 내 피로 세운 무슨 언약이라고 되어 있죠?
मेरे स्मरण के लिए यही किया करो। इसी रीति से उसने भोजन के बाद कटोरा भी यह कहते हुए दिया, यह कटोरा यह कटोरा क्या है?
새 언약입니다.
मेरे उस लहू में जो यह किसके लिए है?
곧 누구를 위하는 것이라고 했습니까? 떡도 너희를 위하여, 포도주도 너희를 위하여.
तुम्हारे लिए बहाया जाता है, नई वाचा है।
새 언약 기록 자체가 하늘에서 죄지고 이 땅에 쫓겨 내려왔던 죄인들을 위해서 만들어 놓으신 언약의 법입니다.
उन्होंने हमारे लिए रोटी और दाखमधु दिया। परमेश्वर ने पापियों के लिए नई वाचा स्थापित की, जिन्होंने स्वर्ग में पाप किया और इस पृथ्वी पर गिरा दिए गए।
이것이 중세 종교 암흑기를 거치면서 다 사라져 버렸기 때문에 하나님께서 미가서 사장을 보면 말일에 어떻게 한다고요?
लेकिन यह अंधकार युग के दौरान गायब हो गई। इस कारण से मीका अध्याय चार के अनुसार परमेश्वर अंत के दिनों में क्या करेंगे? क्योंकि धर्म सुधार के माध्यम से एक भी सत्य फिर से स्थापित नहीं हुआ, इसलिए वह दूसरी बार आए।
종교개혁이라고 하면서 진리의 개혁을 하나도 지금 못하고 있기 때문에 두 번째 자기를 바라는 자들을 위해서 오신 것입니다. 안 오시고는 죄사함 받을 수 있는 그 길이 통로가 만들어질 수 없기 때문에
ऐसा इसलिए है क्योंकि उनके आगमन के बिना मानव जाति कभी भी पापों की क्षमा प्राप्त नहीं कर सकती है। इस प्रकार क्या वह इस पृथ्वी पर दूसरी बार नहीं आए और मानव जाति को अपने मार्ग नहीं सिखाए, जैसा कि मीका अध्याय चार में भविष्यवाणी की गई है?
그래서 두 번째 이 땅 위에 오셔서 미가 사장의 예언처럼 결국 우리 인류 인생들을 직접 가르치기 시작하지 않습니까? 모든 그 어려움과 괴로움을 마다하지 않고 이 복음의 길을 이끌어 가신 우리 하나님이십니다.
हमारे परमेश्वर ने कठिनाइयों के बावजूद इस सुसमाचार के मार्ग का नेतृत्व किया। क्या वह व्यवस्था जो उन्होंने हमें दी है, हज़ारों सोने से अधिक कीमती नहीं है?
주신 그 법의 가치가 천금보다도 더 가치가 귀한 것 아니겠습니까? 네. 이게 없다라고 한다면 우리가 다시 천국 돌아갈 수 있는 길은 영영이 없습니다.
इसके बिना हमारे लिए स्वर्ग लौटने का कोई मार्ग नहीं होगा।
땅이 황폐해지고 뒤집어 엎어지고 결국은 이제 세세토록 고난 받을 수밖에 없는 그 형벌의 장소로 갈 수밖에 없거든요.
पृथ्वी नष्ट हो जाएगी और उसके निवासियों को दंड दिया जाएगा और सदा सर्वदा पीड़ित किया जाएगा।
아버지 어머니 다시 와주시고 내 길로 오라고 불러주셨기 때문에 오늘 이 자리에 전국 전 세계 우리 시온의 가족들이 있는 것 아니겠습니까?
हमारे सिय्योन परिवार के सभी सदस्य आज यहाँ इसलिए उपस्थित हो सके हैं क्योंकि पिता और माता आए और कहा, आओ।
예. 우리에게 주신 새 언약의 유월절 생명의 이 법을 우리가 끝까지 마음에 깊이 간직하고 유월절뿐만이 아니죠.
आइए हम अपने हृदयों में नई वाचा का फसह, जीवन की व्यवस्था को उत्कीर्ण करें।
안식일도 그렇고 반차의 규례도 그렇고 모든 어떤 규례가 아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례받는 규례도 그렇고 뭐 여러분들이 예배 때 쓰는 이 수건의 어떤 규례도 하나님께서 헛되이 이렇게 하신 것이 아니기 때문에 하나님을 먼저 꼭 생각하셔야 됩니다.
हमें सबत के दिन, दशमांश के नियम और अन्य सभी नियमों के साथ भी ऐसा ही करना चाहिए। इसमें पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा लेने का नियम और ओढ़नी ओढ़ने का नियम शामिल है। परमेश्वर ने इन्हें व्यर्थ में स्थापित नहीं किया, इसलिए हमें पहले परमेश्वर के बारे में सोचना चाहिए। आइए हम समझे कि हम कहाँ से आए हैं और हम कहाँ जा रहे हैं।
우리가 어디에서 왔고 앞으로 어디로 갈 사람들인지를 올바르게 알고 우리가 사는 이 삶이 영적인 세계에서 볼 때 가장 정상적인 삶입니다.
हम जो जीवन जीते हैं वह आत्मिक दृष्टिकोण से सबसे सामान्य जीवन है।
그 세상 사람들은 하나님 베풀어 주신 그 은혜를 자꾸 외면해버리고 이렇게 하기 때문에 하나님께서 굉장히 지금 안타까우신 것입니다.
संसार के लोग परमेश्वर के अनुग्रह से दूर हो जाते हैं, इसलिए परमेश्वर का हृदय टूट गया है।
당신의 어떤 그 사랑을 죽음으로까지 증명을 하고 표현을 했는데 그것조차도 용납을 하지 않으니까.
भले ही वह अपने प्रेम को मृत्यु तक भी साबित करते हैं, लेकिन वे इसे स्वीकार नहीं करते। इसलिए मत्ती अध्याय सात में वह कहते हैं, हे कुकर्म करने वालों, मेरे पास से चले जाओ।
그래서 마태복음 7장에도 불법을 행하는 자들아 내게서 다 떠나가라. 주의 이름으로 귀신을 쫓아내고 선지자 노릇도 하고 온갖 이적과 기사와 권능도 다 행했습니다.
वे कह सकते हैं, तेरे नाम से हमने दुष्ट आत्माओं को निकाला और बहुत से आश्चर्यकर्म किए, लेकिन यीशु कहेंगे, मैंने तुमको कभी नहीं जाना।
그렇게 얘기할 때 예수님께서 내가 너희를 도무지 알지 못한다.
यह इसलिए है क्योंकि परमेश्वर के लोगों को बलिदान और पापों की क्षमा के मार्ग पर चलने के लिए नियत किया गया है, जिसे परमेश्वर ने स्थापित किया था।
하나님의 백성이라고 한다면 하나님께서 세워놓으신 이 희생의 길로 죄사함의 길로 반드시 오게 되어 있는데 말이죠. 너희가 언제 한번 안식일 지킨 적이 있더냐?
परमेश्वर उनसे पूछेंगे, तुमने कभी सबत या फसह मनाया है?
유월절을 지킨 적이 있더냐? 하나님은 사랑이십니다.
परमेश्वर प्रेम है, वह मानव जाति को भरपूर प्रेम देते हैं और फिर भी लोग पश्चाताप करने से इनकार करते हैं।
그 본성은 사랑이신데 수많은 사랑을 베풀어도 회개를 하려고 하지 않은 이런 입장이 되니까 하늘의 그 법정에서 재판이 벌어지게 된다면 이런 사람들에게는 어떻게 해야 되겠냐?
जब स्वर्गीय न्यायालय में उन पर मुकदमा चलाया जाएगा तो इनके साथ क्या किया जाना चाहिए? इसलिए हमें पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर के सभी नियमों, व्यवस्थाओं और शिक्षाओं का पालन करना चाहिए,
그래서 우리에게 주신 모든 율례, 규례, 법도 아버지 하나님 그 가르침을 따르는 것, 어머니 하나님 가르침에 순종하는 것, 모든 일들이 바로 지금 우리가 그 죄사함의 길로 계속 나아가고 있는 과정이라는 것을 깊이 명심하셔서 다시 한번 우리 자신을 되돌아봅시다.
यह ध्यान में रखते हुए कि यह पापों की क्षमा के मार्ग पर चलने की प्रक्रिया है। आइए हम अपने आप पर चिंतन करें।
예, 새롭게 모든 걸 재정비를 한번 해볼 필요가 있습니다.
हमें हर चीज को नए सिरे से फिर से रखने की जरूरत है। हमें परमेश्वर के वचनों को उत्कीर्ण करना चाहिए और स्त्री की शेष संतान के रूप में परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना चाहिए और उन्हें सभी लोगों को सिखाना चाहिए।
예, 하나님의 말씀을 잘 귀에 새기셔서 여인의 남은 자손들로서 끝까지 하나님의 계명을 준행하면서 세상에 가르쳐야 되겠죠. 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례를 주고 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르치고 지키게 하라.
परमेश्वर कहते हैं, जाओ और सब जातियों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी है मानना सिखाओ। हमें अपनी आज्ञा नहीं, लेकिन वह सिखाना चाहिए जो परमेश्वर ने आज्ञा दी है।
하나님께서 분부한 걸 가르쳐야지 내 걸 가르치면 안 됩니다.
मुझे आशा है कि आप वो सिखाएँगे जो परमेश्वर ने सभी जातियों को आज्ञा दी है और संसार की इस मार्ग पर अगुवाई करेंगे।
하나님께서 분부하신 것을 잘 가르쳐서 세상으로 하여금 그 길로 함께 나올 수 있도록 인도하는 여러분들이 꼭 되시길 바라겠습니다.
मैं पापों की क्षमा के अद्भुत अनुग्रह के लिए एलोहिम परमेश्वर को अनंत धन्यवाद, स्तुति और महिमा देता हूँ।
죄사함의 크신 은혜를 허락해 주신 엘로힘 하나님께 영원한 감사와 찬송과 영광을 돌립니다.
मैं पिता और माता को धन्यवाद देता हूँ।
아버지 어머니 감사합니다. 복 많이 받으세요.
परमेश्वर आपको आशीष दे।